आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है सिद्धांत अग्निहोत्री, StudyIQ पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज हम बात करेंगे palghar इशू और mob lynching को कैसे रोका जाए। सुप्रीम कोर्ट ने ऑलरेडी गाइडलाइंस जारी कर दी हैं। 2018 में सुप्रीम कोर्ट ने गाइडलाइन जारी की थी कि mob lynching को रोका कैसे जाए, लेकिन अभी तक उस पर अमल किया ही नहीं जा रहा है। खाली तीन स्टेट्स ने इसको बहुत ही सीरियसली लिया है, मणिपुर, राजस्थान और वेस्ट बंगाल। बाकी कोई भी स्टेट ने इसको सीरियसली लिया ही नहीं है। तो स्टेट्स ही नहीं सीरियस है mob lynching को लेके। भीड़ तंत्र हमको एक ऐसे अंधे समाज में ढकेलता है जहां पे हिंसा है, जहां पे अंधेरा है, हम इससे कभी उबर नहीं सकते। भीड़ तो पूरी पागल होती है, है ना। और अभी दो साधुओं को जिस तरीके से मारा गया है, वीडियो वायरल हुआ। अब ये वायरल, एक तो ये बड़ी दिक्कत है, जब तक कुछ वायरल ना हो तब तक हम सीरियस नहीं होते, हम उस चीज का संज्ञान लेते ही नहीं। वायरल होना बहुत ज्यादा जरूरी है। ऐसे इंसिडेंट, इस तरीके की घटनाएं होती रहेंगी, लेकिन जब तक वायरल ना हो तब तक हमको कोई फर्क ही नहीं पड़ता है। तो ये नहीं होना चाहिए। Palghar इशू, Palghar में जो हुआ दोस्तों, Palghar के पास एक गांव है, वहां पे जो हुआ वो बहुत दिल दहला देने वाला है। दो साधुओं को जिस तरीके से मारा गया, ऐसा नहीं होना था। अब कम्युनल एंगल इसको ना दे, भगवान के लिए कम्युनल एंगल इसको ना दें, ठीक है, हिंदू मुस्लिम ना करें। याद रखिए, कोई भी इस तरीके की घटना में इन्वॉल्व रहता है, इस तरीके के क्राइम में इन्वॉल्व रहता है, वो पागल है, वो राक्षस है। तो बिल्कुल हिंदू मुस्लिम ना करें, चाहे कोई भी हो, उसको सजा मिलनी चाहिए जो भी इसमें इन्वॉल्व है। जांच चल रही है, 101 लोगों के ऊपर एफआईआर लॉन्च की गई है, देखेंगे क्या सामने आता है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। इस इशू को हम स्टेप बाय स्टेप कवर करेंगे और उसके बाद देखेंगे कि mob lynching को रोका कैसे जाए, सुप्रीम कोर्ट की क्या गाइडलाइंस है। सिड अंडरस्कोर रिकनेक्ट मेरा फेसबुक पेज है, सिद्धांत अग्निहोत्री के नाम से मेरी फेसबुक प्रोफाइल है। दोनों ही जगह आप लेक्चर की पीडीएफ ले सकते हैं, सवाल भी पूछ सकते हैं। गौरव सर ने एक बहुत ही बेहतरीन किताब लिखी है दोस्तों, फेलियर टू ट्रायम्फ। आप इसको StudyIQ की वेबसाइट से प्री बुक कर सकते हैं। साथ ही साथ StudyIQ का ऐप आ गया है, हमने ऐप लॉन्च किया है, आप इसको प्ले स्टोर से डाउनलोड करिए। अभी तो ये एंड्रॉइड पे अवेलेबल है, लेकिन बहुत जल्द आईओएस पे भी अवेलेबल हो जाएगा। मैंने यहाँ पे अपनी बैटल सीरीज पूरी की हुई है। आप लोग पूछते रहते ना सर बैटल सीरीज कब है, कब आएगी दोबारा, तो बैटल सीरीज मैंने यहाँ पे पूरी की है। वर्ल्ड बैटल्स भी बताए हैं, इंपॉर्टेंट एम्पायर्स, सब कुछ कवर किया है। साथ ही साथ यूपीएससी के स्मार्ट कोर्सेज अवेलेबल है, ईएमआई पे भी अवेलेबल है, तो आप अवेल कर सकते हैं। ट्विटर पे मैं आ गया हूं, ये रही मेरी आईडी। तो Palghar इशू है क्या दोस्तों, सबसे पहले हम ये देखते हैं। देखिए यहां पे दो साधु जो है वो जा रहे थे मुंबई से गुजरात, मुंबई कांदीवली से गुजरात सूरत जा रहे थे। क्यों? क्योंकि उनके एक दोस्त का देहांत हो गया, फ्यूनरल अटेंड करने जा रहे थे।
इन्होंने 120 किलोमीटर का रास्ता तय भी कर लिया था। दो साधु थे, ठीक है, मैं आपको नाम बता देता हूं दोस्तों। एक थे चिकने महाराज कल्पवृक्षगिरी, दूसरे थे सुशील गिरी महाराज। अच्छा, चिकने महाराज की उम्र थी 70 साल और सुशील गिरी की थी 35 साल, और ड्राइवर था इनका साथ में 30 साल का था, ठीक है। तो अब ऐसा है, ये लोग जा रहे थे, 120 किलोमीटर का रास्ता इन्होंने तय कर लिया, बट इनसे एक बहुत बड़ी गलती हो गई। देखिए, आमतौर पे अगर हम बड़े शहर से निकलते हैं किसी और शहर के लिए तो भैया हाईवेज होते हैं, आप हाईवे को पकड़िए, जल्दी पहुंचेंगे, सेफ होते हैं। इन्होंने गांव को पकड़ लिया, ये इंटीरियर चले गए और सबसे बड़ी यही प्रॉब्लम हो गई, ठीक है। अब ये जो palghar के पास गांव है, ये जो palghar के पास गांव है, घर चिंचड़े करके कुछ इसी तरीके का नाम है, वहां पे ये लोग पहुंचे 10 बजे के आसपास। अब ये थोड़ा सा जंगल का इलाका है, ठीक है, यहां आसपास जंगल है, यहां ये जो पूरा एरिया है ये आदिवासी बहुल है, यहां पे आदिवासी ज्यादा रहते हैं, ठीक है। ऑलरेडी र्यूमर चल रही थी, अफवाह वैसे ही फैली हुई थी कि बच्चा चोरों से बचो, बच्चा चोर आ सकते हैं। अब ये जो अफवाह, ये जो र्यूमर है ना, इसने लोगों का दिमाग खराब कर दिया है। ऐसी बहुत सारी र्यूमर्स हमने देखी है, राजस्थान में ऐसी बहुत सारी र्यूमर्स चलती थी। लोग अपने बच्चों को रात में बाहर नहीं भेजते थे, खुद भी बाहर नहीं जाते थे कि बच्चे चोर घूम रहे हैं, वो बच्चों को पकड़ के ले जाते हैं, ऑर्गन हार्वेस्ट करते हैं, उनकी किडनी, लंग्स, आंखें निकाल के बेच देते हैं। तो ये र्यूमर्स फैलती हैं और ये बाकायदा सोशल मीडिया पे फैलती हैं। अब इसमें बहुत सारे निर्दोषों की जान चली जाती है। कई जगह तो हमने देखा कि ये प्लान्ड होती है, है ना, कई जगह तो बाकायदा प्लानिंग होती है, लोग बदला निकालने के लिए ये पूरा गिरोह होता है और इधर एक जगह से ये सर्कुलेट होता है व्हाट्सएप पे मैसेज, और उसके बाद फिर सर्कुलेट होते होते बाकायदा पूरी भीड़ इकट्ठा हो जाती है, लोकेशन सेंड की जाती है, काम तमाम। अब यहां पे इस गांव में ऑलरेडी 2 बार घटना हो चुकी थी। पहले भी इस गांव का ट्रैक रिकॉर्ड बहुत अच्छा नहीं है। एक बार डॉक्टर के ऊपर भी अटैक किया गया, एक बार पुलिस के ऊपर भी अटैक किया गया। अब जब ये दो साधु पहुंचे तो इनको वन विभाग ने रोका। बातचीत चली रही थी कि कुछ लोग आके गाड़ी में देखने लगे, गाड़ी में ताक झांक करने लगे, कहा सुनी हो गई, कहा सुनी हो गई, देखते ही देखते 400 लोगों की भीड़ आ गई। उनके पास कुल्हाड़ी, पत्थर सब थे। आपने देखा ही, बहुत ही दिल दहला देने वाली वीडियो है, डिस्टर्बिंग वीडियो है दोस्तों, है ना, कैसे मारा जा रहा है वहां पे। अब उसके बाद वन विभाग ने पुलिस को बुलाया, 4 पुलिसकर्मी आए, लेकिन प्रॉब्लम यह है कि पुलिस वाले हमको वीडियो में दिख रहे हैं कि वो बचा रहे हैं साधुओं को, भीड़ इतनी ज्यादा है कि उन्होंने साधुओं को छोड़ दिया, हवाले कर दिया उन्होंने, जाओ भीड़ मार दो इनको। अब लोगों को अपनी जान प्यारी होती है, लेकिन पुलिस का तो एक कर्तव्य होता है कि आपको इसी के लिए ही तो ट्रेनिंग दी जाती है ना कि अगर ऐसी सिचुएशन हो जाए आप कैसे डील करेंगे। लेकिन पुलिस के ऊपर यहां पे सवाल उठने लाजमी है, क्योंकि उन्होंने कुछ नहीं किया और पुलिस ये दिख रही है, अब 2 पुलिस वालों को सस्पेंड भी किया गया है कि साधुओं का हाथ छोड़ दिया और वो अपनी जान की चिंता कर रहे थे, है ना।
400 लोगों, 200 लोगों, 300 लोगों की भीड़ को कंट्रोल करने के लिए बाकायदा आपको फोर्स चाहिए, 3-4 लोग तो कंट्रोल कर नहीं पाएंगे। तो यहां पे पहले से ही जब ये इतना सेंसिटिव एरिया है, ज्यादा फोर्स होनी चाहिए थी, है कि नहीं? तो पुलिस के ऊपर तो बहुत सवाल उठेंगे। उसके बाद दोस्तों 3 लोगों को मार दिया गया, जैसा कि मैंने बताया, पीट पीट के हत्या कर दी गई। 2 साधु थे जिनमें और एक इनका ड्राइवर नीलेश तेलगाड़े जो कि 30 साल का था। अब ये 16 अप्रैल की घटना, 19 अप्रैल को वीडियो वायरल हो जाता है और जब वीडियो वायरल हुआ तब यहां पे रिएक्शंस आने लगे, पूरे देश में गुस्सा, गुस्से का माहौल। अगेन कम्युनल एंगल नहीं देंगे आप बिल्कुल भी। जो लोग ऐसी घटना को अंजाम देते हैं वो पूरे पागल होते हैं, ठीक है। तो अब पुलिस ने 110 लोगों को पकड़ा, गांव में गई, 101 के ऊपर एफआईआर दर्ज की गई। 9 जुवेनाइल्स हैं, 9 की जो उम्र है, 9 लोग जो हैं 18 साल से कम है। अब इनको देखते हैं क्या बाल सुधार गृह क्या, हालांकि अभी तो जांच चलेगी, पॉलिटिक्स स्टार्ट हो गई, ठीक है। हर किसी ने इसमें रिएक्ट किया। उद्धव ठाकरे आए, उद्धव ठाकरे ने बहुत ही शांत तरीके से, चित परिचित अंदाज जो उनका है, शांत तरीके से उन्होंने बोला और बहुत अच्छी अपील की कि इसको कम्युनल एंगल ना दें, शांत रहें, पुलिस जो है वो जांच कर रही है और बहुत ही खराब घटना है। हर किसी ने इस घटना को कंडेम किया और अब पुलिस जांच कर रही है। 101 लोगों के ऊपर मुकदमा जारी कर, मतलब एफआईआर यहां पे लॉन्च कर दी गई है। 30 अप्रैल तक 101 लोगों को पुलिस कस्टडी में भेज दिया गया है, ठीक है। तो ये घटना थी palghar की, ये हुआ palghar में, जो कि होना नहीं चाहिए था। लोगों को पीट पीट के मार डाला जाता है, ये कहां का इंसाफ है, मुझे तो समझ ही नहीं आता है, है ना। क्या इस पे कुछ नहीं हो सकता? बिल्कुल हो सकता है, बिल्कुल हो सकता है। हम इस mob lynching को रोक सकते हैं। सुप्रीम कोर्ट ने बकायदा गाइडलाइंस 2018 में गाइडलाइंस जारी की हैं। 3 जजेस की बेंच बैठी, डी वाई चंद्रचूड़, ए एम खानविलकर और दीपक मिश्रा, जस्टिस दीपक मिश्रा जो कि चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया थे हमारे। और बकायदा उन्होंने एक पीआईएल आई थी, कांग्रेस एक्टिविस्ट तहसीन पूनावाला ने एक पीआईएल डाली थी कि mob lynching के लिए कुछ करो, तो सुप्रीम कोर्ट ने बकायदा गाइडलाइन जारी की। अब देखिए सुप्रीम कोर्ट ने कितने अच्छे तरीके से बताया। सुप्रीम कोर्ट ने यहां पे दो चीजों की बात की है। एक है यहां पे प्रिवेंटिव मेजर्स, मतलब mob lynching होने ही ना दो, पहले से ही रोक दो इसको। दूसरा है हमारा रिमीडियल मेजर्स, कि अगर mob lynching हो भी जाए इस तरीके के इंसिडेंट, उसके बाद क्या करना है। तो प्रिवेंटिव मेजर्स, इसको प्रिवेंट कर लो, mob lynching होनी ही नहीं चाहिए। तो सबसे पहले उसमें एक सीनियर पुलिस ऑफिसर को तैनात करो, जो कि पुलिस सुपरिटेंडेंट से कम नहीं होना चाहिए, ये उसकी रैंक होनी चाहिए। और nodal officer, as nodal officer, उस पुलिस ऑफिसर को एज नोडल ऑफिसर हर डिस्ट्रिक्ट में तैनात करो। मतलब हर डिस्ट्रिक्ट में एक नोडल ऑफिसर होना चाहिए ताकि mob lynching को वो रोक सके।
अब ये नोडल ऑफिसर क्या करेगा, ये अपने डिस्ट्रिक्ट में टास्क फोर्स बनाएगा जो कि डीएसपी रैंक का एक ऑफिसर असिस्ट करेगा। समझ गए कि नहीं? एक ऑफिसर होगा इन सिंपल वर्ड जो कि टास्क फोर्स बनाएगा ताकि अगर mob lynching होती है तो ये फोर्स उससे निपट सके। ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट है दोस्तों। ये कहता है कि ऐसे लोगों की लिस्ट बनाओ, ऐसे लोगों को ध्यान में रखो जो लोग हेट स्पीचेस दे रहे हैं, जो लोग इस तरीके के मैसेज सर्कुलेट कर रहे हैं, जो लोग गलत मैसेज भीड़ को बरगला रहे हैं, उनका ब्रेन वॉश कर रहे हैं, प्रोवोकेटिव स्टेटमेंट दे रहे हैं, इनकी तो पहले से ही लिस्ट बना लो। साथ ही साथ जो सेंसिटिव एरिया है उनको भी मार्क करो और लगातार पेट्रोलिंग करो, वहां पे कुछ गड़बड़ तो नहीं है जहां पे पहले से ऐसी घटना हो चुकी है। समझ रहे हैं? उसके बाद ये जो नोडल ऑफिसर है हर महीने में कम से कम, ध्यान रखिएगा, कम से कम एक बार मीटिंग करेगा। ये मैक्सिमम कितनी भी हो सकती है लेकिन एक बार तो मीटिंग करे ही करे। अब प्रिवेंटिव मेजर लिए कैसे जाएं? देखिए, प्रिवेंटिव कोई भी चीज को अगर आप प्रिवेंट कर रहे हैं so it depends on only one thing, intelligence input. What is your intelligence input? हमारे यहां अगर टेरर अटैक्स नहीं होते हैं तो हमारे यहां इंटेलिजेंस कमाल की है। 2008 के बाद अगर अटैक नहीं हुआ है हमारे यहां तो हमारे यहां रॉ और आईबी ने कमाल का काम किया है, इंटेलिजेंस इनपुट्स दिए हैं। तो ये लोकल इंटेलिजेंस यूनिट्स पहले सेटअप हो हर डिस्ट्रिक्ट में और ये बाकायदा इंफॉर्मेशन दे कि यहां पे mob lynching हो सकती है, इस तरीके के मैसेज सर्कुलेट किए जा रहे हैं। भैया चाणक्य का मॉडल है ये, चाणक्य ने अर्थशास्त्र में यही मॉडल बताया था, है ना, कि बाकायदा यहां पे इंटेलिजेंस इनपुट्स दे ताकि नोडल ऑफिसर अगर लिंचिंग हो तो कार्रवाई की जा सके, ठीक है, और तुरंत इनको गिरफ्तार किया जा सके। समझ रहे हैं? उसके बाद दोस्तों अगर mob lynching की घटना होती है तो यहां पे जो नोडल ऑफिसर और जो उसकी टास्क फोर्स है वो इतनी ट्रेंड होनी चाहिए कि सबको खदेड़ सके, कोई भी ऐसी प्रॉब्लम ना हो जिससे किसी की जान जाए। आप समझ रहे हैं? यूनियन गवर्नमेंट और स्टेट गवर्नमेंट साथ में मिलकर काम करें, यह बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि पुलिस स्टेट सब्जेक्ट है। और यह पॉइंट दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट है। देखिए, ये जो mob lynching की घटना है ये टीवी से तो फैलती नहीं है, ना रेडियो से फैलती है, फैलती कहां से है? ये र्यूमर कहां से स्प्रेड होती है? सोशल मीडिया पे। सोशल मीडिया पे स्प्रेड होती है। सोशल मीडिया का यहां पे यूज सरकारें भी करें, सेंट्रल और स्टेट गवर्नमेंट लगातार यह बताते रहे सोशल मीडिया के द्वारा लोगों को कि mob lynching के कंसीक्वेंस बहुत बुरे होंगे, अगर आप लोग mob lynching में लिप्त पाए गए तो कठोर सजा मिलेगी, कानून का डर दिखाना पड़ेगा, रूल्स एंड रेगुलेशंस बताने पड़ेंगे लोगों को, mob lynching के जो ड्रास्टिक इफेक्ट्स होते हैं अवेयर करो लोगों को। कैसे? रेडियो, टेलीविजन, इधर सोशल मीडिया द्वारा और जो वेबसाइट्स हैं, लगातार लोगों को बताते रहो तो लोगों का भरोसा जीतेगी सरकार। और लोग क्या करेंगे फिर इनपुट्स खुद सरकार को वो इनपुट्स देंगे, खुद पुलिस को इनपुट्स देंगे यहां पे mob lynching होने वाली है, ठीक है। तो सरकार भी सोशल मीडिया का अच्छे से यूज करे और सोशल मीडिया की ट्रैकिंग भी हो। अब इसमें ऐसा नहीं है कि आपके व्हाट्सएप को उठा के हैक कर लिया, नहीं, बाकायदा यहां पे बड़ी बड़ी अथॉरिटीज से भी इधर कनेक्ट करने की जरूरत है कि अगर ऐसे मैसेज आते हैं तो आप उसको जाने ही ना दो, फॉरवर्ड ही ना हो पाए ऐसे मैसेज, ठीक है। तो ये चीज है। उसके बाद दोस्तों कोई भी एक्सप्लोसिव मैसेज, ये सरकार की जिम्मेदारी रहेगी, ठीक है, सेंटर और स्टेट की जिम्मेदारी रहेगी ये इस तरीके के मैसेज सर्कुलेट ही ना हो पाए, क्योंकि ये र्यूमर बहुत तेजी से फैलती है और बाकायदा लोकेशन वोकेशन सब से सेंड की जाती है। अभी जो mob lynching है दोस्तों, कोई अच्छी बात तो है नहीं, ये तो सबसे बड़ा जघन्य अपराध है, तुरंत सजा ऐसे लोगों को मिलनी चाहिए। अब ये प्रिवेंटिव मेजर्स थे, ठीक है। अब मान लीजिए ये मेजर्स फेल हो गए और उसके बाद फिर इसमें यहां पे तुरंत ही एफआईआर लॉन्च हो, ठीक है, जो भी इसमें इन्वॉल्व है, और कठोर से कठोर सजा दी जाए। अब ये प्रिवेंटिव मेजर्स थे, मान लीजिए ये मेजर्स फेल हो गए और mob lynching हो गई, तब आप क्या करेंगे? कई बार फेल हो जाता है, स्ट्रेटेजी काम नहीं करती है, तब आप क्या करेंगे? रिमीडियल मेजर्स अपनाओ, ठीक है। जैसे इस तरीके की घटना हो तुरंत यहां पे पुलिस को, लोकल पुलिस को इन्फॉर्म किया जाए, लोकल पुलिस तुरंत नोडल ऑफिसर को यहां पे इन्फॉर्म करे और एफआईआर जहां पे भी जो भी पुलिस का जुरिस्डिक्शन है एफआईआर लॉन्च की जाए। एफआईआर लॉन्च करने के बाद कार्रवाई की जाए, सबको अरेस्ट किया जाए और सबसे बड़ी बात, हरासमेंट ना हो। विक्टिम और फैमिलीज का बहुत जबरदस्त हरासमेंट होता है जब इंक्वायरी होती है, तो हरासमेंट ना हो, उल्टा कॉम्पनसेशन दिया जाए, सरकार कॉम्पनसेशन दे। दोस्तों मैंने जेनोसाइड सीरीज चला के रखी है, आपको पता ही है, मैंने कम से कम अभी तक 50 से ज्यादा मैं लेक्चर्स ले चुका हूं, ठीक है, जो दुनिया में जेनोसाइड हुए हैं, ठीक है, जो हत्याकांड हुआ उसमें भी यही mob lynching भी आप उसमें देखने को आपको मिल जाएगी, एक बाकायदा पूरा भीड़ तंत्र काम करता है, ठीक है। तो अब होता क्या है कि इसमें अगर हम बात करते हैं, काफी रिसर्च करता हूं मैं उस लेक्चर्स के पीछे, ठीक है, किताबें तो पढ़ी ही हैं, साथ ही साथ मैं विक्टिम्स के इंटरव्यूज देखता हूं, जो विक्टिम होते हैं, जो पीड़ित होते हैं। अब उनके साथ ये घटना घटे हुए 40 साल 50 साल बीत जाते हैं, कुछ लोग 70-80 साल तक, लेकिन जब वो ये बताते हैं कि उनके साथ क्या घटा, वो रोने लगते हैं, वो इमोशनल हो जाते हैं, उनकी आंखों से आंसू आने लगते हैं, ठीक है। सुबोध कुमार की घटना को, सुबोध सिंह की घटना को कोई नहीं भूला। बुलंदशहर में जो हुई थी, इंस्पेक्टर थे, 2018 में बुलंदशहर में हिंसा हुई, भीड़ ने पीट पीट के मार डाला। उनके बेटे का इंटरव्यू आपने देखा होगा, इमोशनल कर देने वाला। दादरी में 2015 में जो इखलाक के साथ हुआ वो कोई नहीं भूला। तो ये जो घटना है ये रोकनी। तो ये होता क्या है कि ये साइकोलॉजिकली इंसान को तोड़ देता है। इस तरीके की घटना है, अगर वो बच गया, वैसे तो ज्यादातर केसेस में विक्टिम्स मारा ही जाता है, ठीक है, जिसके ऊपर ये घटना हो रही है, अगर वो बच गया तो वो उभर नहीं पाता है, साइकोलॉजिकली वो बर्बाद पूरी तरीके से, वो ये जो चोट उसके ऊपर आई है वो लेके घूमता है, है ना, और परेशान होता है। मैंने देखा है बाकायदा इंटरव्यू में वो रोते रहते हैं, इतना टाइम हो गया लेकिन उसको भुला नहीं पाए। ये ट्रॉमेटिक होता है, ये खतरनाक होता है। तो ये इससे सरकार, इसे सरकारों को हैंडल करना है, कॉम्पनसेशन दे बाकायदा उनके सेशंस, यहाँ पे थेरेपिस्ट को असाइन किया जाए, जो भी करे वो सरकार को, सरकार टू सरकार डिपेंड करता है। मेडिकल एक्सपेंसेस, जो मेडिकल एक्सपेंसेस होंगे वो भी सरकार दे, तो कॉम्पनसेशन सरकार दे यहां पे जो भी विक्टिम है और उसकी फैमिली को परेशान नहीं किया जाए। और उसके बाद एफआईआर लॉन्च हो गई, सबको गिरफ्तार किया गया, तुरंत मुकदमा चलाया जाए, जितनी ज्यादा हो सके सजा दी जाए, कठोर से कठोर सजा दी जाए। अभी राजस्थान की बात करना चाहूंगा दोस्तों, राजस्थान ने जो बिल पास किया है उसमें 10 साल तक की सजा है और 3 लाख तक का जुर्माना है। हालांकि वो डिपेंड है, मतलब अलग-अलग क्राइम के लिए कितनी सजा है, लेकिन वो मैक्सिमम 10 साल, ठीक है, और सजाए मौत भी हो सकती है। जब तक कानून का डर नहीं होगा यहां पे लोगों को, तब तक कुछ नहीं होने वाला। लेकिन आपको अच्छा तो लगा ये सब सुनने में, इंप्लीमेंटेशन है ही नहीं। अच्छा तो आपको बहुत लगा, ऐसे तो mob lynching होगी नहीं, लेकिन इंप्लीमेंटेशन कहां है? मणिपुर, वेस्ट बंगाल, राजस्थान को छोड़ के किसी ने इंप्लीमेंट नहीं किया है, तो राज्य सीरियस ही नहीं है। और जब तक राज्य सीरियस नहीं होंगे, सरकारें सीरियस नहीं होंगी, तब तक ऐसी घटना हमारे सामने आती रहेंगी। आज साधु मरे हैं, कल कोई और मरेगा। तो ये नहीं होना चाहिए, हमको रोकना है। हमको एक ऐसे समाज की तरफ जाना है जो हमको समृद्धि की तरफ ले जाए, ना कि अंधकार की तरफ ढकेले। तो I hope ये लेक्चर आपको पसंद आया होगा। खुश रहिए, पढ़ते रहिए। This is Siddhant Agnihotri.